हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे चावल के आटे से कुरडई। कुरडई की रेसिपी यह चावल के आटे से बहुत ही आसानी से कम सामान में बन जाती है। इसे बनाने के लिए हमें किसी भी सामान की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ एक कटोरी चावल के आटे से बनकर तैयार करेंगे और ये एक दो दिन धूप में सूख भी जाती है। इन कुरडई को हम साल भर स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी दिल करे तेल में फ्राई करके दो मिनट में नाश्ते में ले सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो कुंडली बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक छोटी कटोरी चावल का आटा। इसे हम कढ़ाई में पकाएंगे। एक भारी तले की कढ़ाई या कोई भी बर्तन ले लीजिए और एक कटोरी आटा लिया है। जिस कटोरी से ये आटा लिया है उसी कटोरी से पाँच कटोरी पानी डालेंगे और नाप का ध्यान रखें, आप कोई भी एक बर्तन सेट कर ले, उसी से नाप ले। जिस बर्तन से आटा लिया है उसी का पाँच गुना पानी डालना है। अब इस आटे को नॉर्मल पानी से एक घोल तैयार करेंगे। अब पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ सारा पानी ना डालें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएगी। अभी आधी कटोरी पानी ही डालेंगे। पानी मैंने ठंडा ही लिया है। इसे इस तरह चम्मच से मिक्स करेंगे। आप हाथ से भी घोल बना सकते हो। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे। आधी कटोरी पानी और डालेंगे। अब आटे का एकदम स्मूथ पेस्ट बन गया है और बिल्कुल गुठलियाँ भी नहीं हैं। ये देखिए, अब हम बाकी का बचा हुआ पानी भी नाप से डाल देंगे। अभी हमने गैस पर नहीं रखा है कढ़ाई को, ठंडे पानी में ही यह घोल तैयार किया है। अभी तक हमने चार कटोरी पानी का यूज़ किया है और एक कटोरी पानी हम पकाते समय डालेंगे। हमें इतना पतला बैटर चाहिए। अब इस छोटी चम्मच से एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा ना डालें और उसी चम्मच से आधी चम्मच पापड़ खार लिया है।
इस तरह का होता है पापड़ खार। यह किसी भी किराना शॉप पर दस रुपए में बहुत सारा मिल जाता है। नमक और पापड़ खार को भी मिक्स कर लेंगे और ये घोल हमारा बनकर तैयार है। अब हम कढ़ाई को गैस पर रखेंगे और गैस ऑन कर दिया है।
भी स्टेप मिस ना करें, पूरा वीडियो देखें, तभी आपकी कुरडई सही बनेगी।
ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगता है। इसे लगातार चम्मच से चलाते रहे। गैस का फ्लेम कम ही रखें और आप देखेंगे एक से दो मिनट में फटाफट से गाढ़ा होने लगेगा। देखिए ये गाढ़ा होने लगा है। हमें इसे लगातार चलाते रहना है, वरना ये तले में चिपक जाएगा। पहले हमने चार कटोरी पानी यूज़ किया था, अब हम बचा हुआ एक कटोरी पानी भी डाल देंगे। इसे अच्छे से पकाना है। इस आटे को अच्छे से पकाकर तैयार करेंगे तो हमारी कुरडई सूखने के बाद टूटेगी नहीं, और यदि आटा कच्चा रह गया तो कुरडई के टुकड़े-टुकड़े हो जाएंगे। इसलिए छः से सात मिनट अच्छे से पकाना है। इसको गाढ़ा करना है, ज़्यादा पतला ना रखें, नहीं तो कुरडई का शेप बिगड़ सकता है। देखिए इसकी थिकनेस, ये कितनी जल्दी गाढ़ा होने लगा है। अब दो तीन मिनट के लिए इसे धीमी आंच पर ढककर पकाएंगे। अब दो तीन मिनट बाद ढक्कन हटाकर चेक कर लें। अब ये आटा हमारा पक चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। इसे दो तीन मिनट के लिए ढक कर रख दें। और कुरडई हमें गरम-गरम आटे से ही बनाना है। तो चलिए इसे बाहर ले चलते हैं और इस तरह के सांचे से हम इसे बनाएंगे। इस तरह गोल छेद वाली जाली लेना है। तो सांचे में तेल लगा लेंगे, जिससे इसमें आटा चिपकेगा नहीं। तो कुकिंग ऑयल से ग्रीसिंग कर लेंगे। ग्रीसिंग करने के बाद अब सांचे में चावल के आटे को चम्मच की सहायता से भर लेंगे।
और एक पॉलीथीन पर इन्हें बना लेंगे। ये बहुत ही आसानी से बन जाएगी। इस तरह गोल राउंड पूरा बना ले। इसे जलेबी की तरह गोल राउंड में बनाइए। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैं बना रही हूँ। इन्हें बनाने में हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, बड़ी ही आसानी से फटाफट बन रही है। देखिए मैं और कुरडई आपको बनाकर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से बन रही है। ज़्यादा फैलाकर ना डालें, गोल गोल राउंड लेयर लेयर बनाते जाइए। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। देखिए ये बनने के बाद कितनी सुंदर लग रही है। ये देखिए ध्यान से कितना प्यारा शेप आया है। यदि अच्छी तेज धूप हो तो ये दो दिन में ही सूख कर तैयार हो जाती है। और यदि पंखे में सुखाना है तो चार से पाँच दिन लगेंगे। देखिए ये बनने के बाद कितनी सुंदर लग रही है। ये चौबीस घंटे में सूख कर तैयार हो गई है। तो हमारी कुरडई एकदम तैयार है। अब इसे हम फ्राई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसे फ्राई करके दिखाती हूँ। ये फ्राई करने के बाद अपने साइज़ से डबल हो जाएगी, मतलब इसका साइज़ और बड़ा हो जाएगा। देखिए इतनी कुरकुरी बनी है। हमने कुरडई फ्राई कर ली है। ये बहुत ही कुरकुरी बनी है, मुंह में जाते से ही घुल जाती है। ये बहुत ही टेस्टी भी है, मन करता है खाते ही रहो। आप मेरे इस तरीके से एक बार ये ज़रूर बनाएं। ये एकदम दूध जैसी सफ़ेद बनी है और पापड़ खार डालने से फूली भी है। टेस्ट में भी लाजवाब है। और आपने देखा कितने कम सामान में बनकर तैयार हुई है। एक भी स्टेप मिस ना करें, पूरा वीडियो देखें तभी आपकी कुरडई सही बनेगी।
मेरे इस तरीके से एक बार ज़रूर आप ये कुरडई बना कर देखिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।